नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ कीर्ति। दर्शकों, हमारे देश में, हमारे समाज में महिलाओं की भूमिका को नकारा नहीं जा सकता है, चाहे महिलाएँ शहरी क्षेत्र की हों या फिर ग्रामीण क्षेत्र की। हमारी सरकार हमेशा ही उनके सशक्तिकरण के लिए प्रयासरत है। जिस तरह से हर साल हम 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं, ठीक उसी तरह ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को सुदृढ़ और सशक्त बनाने के लिए हम 15 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है और हमारे ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं की स्थिति क्या है, इन सभी विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा में हमारे साथ हैं समाज कल्याण बाल विकास विभाग की सहायक निदेशक कंचन सिंह जी। कंचन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आभार मुझे आमंत्रित करने के लिए।
जिस तरह से आज का विषय है अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस, तो जाहिर सी बात है मेरा पहला सवाल यही है कि आखिर ग्रामीण महिलाएँ कैसे सशक्त और सुदृढ़ बनेंगी?
देखिए, जैसे आपने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के तर्ज पर ही अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाया जाता है।
जी।
तो महिलाएँ एक हमेशा समाज का एक अभिन्न अंग रही हैं और उनका उत्थान और उनको अन्य वर्गों के जो पुरुष वर्ग है उसके समकक्ष लाने का जो प्रयास है, ये समाज का हमेशा से एक प्रयास रहा है। तो मुख्य तौर पर हम इसमें उन महिलाओं को शामिल करते रहे हैं जिनके पास हमारी पहुँच है, जिनके पास सूचनाओं की पहुँच है। ग्रामीण महिलाएँ कहीं ना कहीं इस पहुँच से दूर हैं, अछूती रह जाती हैं, तो उनको भी मुख्य धारा में लाया जाए, उन तक भी हमारी पहुँच बने, उन तक भी हमारी योजनाओं की पहुँच बने और उनके समस्याओं को जान करके समाधान करने में हम सक्षम हो सकें, उन पर हमारा फोकस बने, ये आ, आ, बातें सुनिश्चित करने के लिए ही ये अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस का कॉन्सेप्ट आया कि ग्रामीण महिलाएँ इस विकास की दौड़ में कहीं पीछे न छूट जाएं, उनकी आवश्यकताओं को हम भूल न जाएं, उन पर हमारा फोकस बना रहे। यही प्रयास था कि ये ग्रामीण अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस आयोजित करने का सोचा गया।
जी जी बिल्कुल। अगर हम झारखंड की बात करें तो वर्तमान में झारखंड में जितने भी ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ महिलाओं की स्थिति क्या है?
देखिए, एक महिला के तौर पर पारंपरिक रूप से भी बहुत और ऐतिहासिक रूप से भी महिलाओं की जो स्थिति है वो किसी भी परिवार में आ, मतलब एक जनरलाइज नहीं करना चाहिए इसको, बट कहीं ना कहीं आ, मतलब एक सेकंड क्लास सिटीज़न का वहाँ पे हो ही जाता है।
जी।
मतलब माँ बाप बहुत पढ़े लिखे हों, ये जागरूक हों, मॉडर्न हों, तभी भी कहीं ना कहीं ये बात हो जाती है कि अगर लड़का है तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाता है और लड़की है तो उसको थोड़ा सा कम मिल जाता है। तो जब पढ़े लिखे परिवारों में ऐसी स्थिति होती है जो अन्य तरह से भी पूर्णतः सक्षम है, तो जहाँ पे सुविधाओं का थोड़ा सा अभाव है वहाँ पे निश्चित तौर पे महिलाओं की स्थिति थोड़ी और ख़राब, थोड़ी और नीचे की हो जाती है।
जी।
तो झारखंड भी इससे भारत के स्तर से देखें तो झारखंड भी अछूता नहीं है, झारखंड में भी ये स्थिति है। बट झारखंड में एक अच्छी बात है कि हमारा जो एक बड़ा आबादी का वर्ग है वो एक ट्राइबल पॉपुलेशन है हमारा।
जी, बिल्कुल।
तो देखिए समाज में जब जो स्तर का निर्धारण होता है ना कभी भी, तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण उनका उनकी जो आर्थिक उपादेयता होती है वो हो जाती है कि जो अगर आर्थिक रूप से ज़्यादा सक्षम है किसी के लिए कुछ करने से उसका महत्व बढ़ जाता है और जो कम सक्षम है उसका महत्व कम हो जाता है। तो बहुत सारे समाज में आ, हम लोग देखते हैं कि महिलाओं का की आर्थिक उपादेयता ज़्यादा नहीं होती है, वो घर के अंदर ही आ, रह कर के और घर के अन्य कामों को ही आ, करती हैं, जिनके लिए उनको किसी तरह का पैसा मिलता नहीं है, कैश आता नहीं है उनके पास, तो उनको कम उपादेय माना जाता है, इसलिए उनका स्तर थोड़ा आ, कम वाला हो जाता है। तो पुरुष अगर कमा कर आता है तो उसको बढ़िया खाना चाहिए, उसको बढ़िया सुविधा चाहिए, ये वाली मानसिकता आ जाती है। और महिला कहीं बाहर काम करने नहीं जा रही है तो थोड़ा कम भी खाएगी तो चलेगा, इस टाइप वाली बात आ जाती है। तो फॉर्चुनेटली झारखंड का जो ये आदिवासी पॉपुलेशन है उसमें महिलाएं आर्थिक रूप से संबल ज़्यादा हैं पुरुषों आ, मतलब वो भी बराबरी पे जा कर के खेतों में काम करती हैं, बाहर जाके काम करती हैं, ज़्यादातर गांव में भी अगर हम देखें तो इसलिए वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्थिति नहीं है कि उनको बहुत असमानता का शिकार होना पड़ता है किसी तरह से। लेकिन जो आदिवासी क्षेत्र नहीं है वहाँ पे मेरा ये मतलब मानना है और हम लोग जो फील्ड में देख पाते हैं उसके आधार पर ये मेरा ऑब्जर्वेशन है कि उन क्षेत्रों में महिलाओं की स्थिति और ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि वो आर्थिक रूप से ज़्यादा सक्षम नहीं है, ज़्यादा उपादेय नहीं है।
जी। सरकार जो है समय समय पर योजनाएं चलाती है, तो ग्रामीण महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए हमारी सरकार किस किस तरह की योजना चला रही है?
देखिए ऐसा है ना कि आ, हमारा जो विभाग है, सरकार के तो बहुत सारे विभाग हैं और बहुत जैसे कि आजीविका के लिए या उनके लाइवलीहुड के लिए जो प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं वो तो अलग हैं, जैसे सखी मंडल हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, जिससे उनका रोज़गार सृजन होता है, उनको आर्थिक रूप से संबल बनाया जाता है।
जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये अन्य विभागों का काम है। बट हमारा जो महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग है वो मुख्यतः महिलाओं के उत्थान पर, मतलब उनका जो मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट उनका हो सके, इस पर काम करता है। और डेवलपमेंट की पहली सीढ़ी जो है वो है स्वास्थ्य और पोषण। तो आ, कोई भी व्यक्ति अगर स्वास्थ्य अच्छा नहीं है उसका या पोषण स्तर अच्छा नहीं है उसका, तो अगर अदरवाइज वो इंटेलिजेंट भी है, सक्षम भी है, लेकिन वो अपने जो इंटेलिजेंस है, जो अपनी उसकी जो मेधा है उसका वो अच्छी तरह से प्रकाशन नहीं कर पाता है और उसको अवसर के रूप में नहीं बना पाता है।
जी।
तो हमारा विभाग जो है उसका जो पहली प्राथमिकता है वो ये है कि हमारा जो बेनिफिशरी है, जो हमारी ग्रामीण महिलाएं हैं, शहरी क्षेत्रों में भी ये विभाग काम करता है, बट हमारी पहुंच गांव में ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
हर गांव में एक कम से कम एक आंगनवाड़ी सेंटर तो ज़रूर है। यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ आईसीडीएस प्रोग्राम का हम लोगों ने किया है और हर जगह हमारी पहुंच है। तो ये जो आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं ये एक प्लेटफॉर्म का काम करते हैं जहाँ पे आ, महिलाओं से संबंधित जितने भी विभागों की योजनाएं हैं सबका एक कन्वर्जेंस यहाँ पर हो जाता है। तो आ, हमारे विभाग की तरफ से जो योजनाएं चलाई जाती हैं वो उनके स्वास्थ्य और पोषण से रिलेटेड हैं। तो स्वास्थ्य वाली जितने भी कंपोनेंट हैं वो हम लोग स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से, जो ए एन एम्स होती हैं, जो सहिया होती हैं, आशा वर्कर, उनके सहयोग से उनका जो टीकाकरण है महिलाओं का, बच्चों का, फिर जो अगर गर्भावस्था में है तो उनकी जो गर्भ जांच करनी है, जो टेटनस के टीके दिए जाने हैं, या कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी से जो फ़ायदे हैं उसके बारे में उनको बताया जाना है और इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को प्रमोट किया जाना है, ये सब जितने भी कार्यक्रम हैं वो स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से हम करते हैं ताकि हमारी महिलाएं स्वस्थ रहें, सुरक्षित प्रसव हो और हम एक अच्छा मानव संसाधन तैयार कर सकें। ये तो स्वास्थ्य विभाग से। फिर इसके अलावे महिलाओं का पोषण स्तर अच्छा होना चाहिए और ख़ास करके उन दिनों में जबकि या तो उनका फॉर्मेटिव एज है, जैसे बच्चे हैं, बड़े हो रहे बच्चे हैं, तो उनकी पोषण की आवश्यकताएं अलग हैं।
जी।
अगर आ, महिलाएं गर्भावस्था में हैं या कि अपने बच्चे को दूध पिलाती महिलाएं हैं तो उनके पोषण की आवश्यकताएं अलग हैं। तो इस तरह से इन आवश्यकताओं को एसेस करते हुए, उनका आकलन करते हुए हमारे विभाग ने ready to eat micronutrient densed fortified foods के पैकेट तैयार किए हुए हैं जो कि हम आ, उन बेनिफिशरीज़ को बांटते हैं ताकि अगर आ, किसी तरह से उनकी पोषण पूरा नहीं हो पा रहा है अपने घर के खाने से तो हम एक सप्लीमेंट कर सके ताकि किसी खाने के अभाव में कोई बच्चा ऐसा ना हो कि उसका विकास रुक जाए या कोई ऐसी महिला ना हो कि वो प्रसव के लिए खुद को तैयार नहीं कर पाए या दूध ना पिला पाए, क्योंकि ये बेसिक आवश्यकताएं मनुष्य की होती हैं और ख़ास करके महिलाओं के लिए।
जी।
तो ये जो उसके अलावा हम लोग आंगनबाड़ी केंद्रों में प्री स्कूल एजुकेशन भी दिए जाते हैं बच्चों को, छोटे बच्चों को, पाँच साल तक के, छः साल तक के बच्चों को, जो तीन से पाँच साल या छः साल के बच्चे हैं।
जी।
तो वैसी स्थिति में महिलाओं को हम लोग ये ये हम इस तरह से ये बता रहे हैं कि ग्रामीण महिलाओं को सपोर्ट हम कैसे कर पा रहे हैं, उनकी हम सहायता कैसे कर पा रहे हैं। तो अगर गाँव में है, स्कूलों तक उनकी पहुँच नहीं है या बच्चे अगर बहुत छोटे हैं, स्कूल नहीं जा सकते हैं, तो स्कूल के लिए तैयार हम कर रहे हैं बच्चों को, उनके बच्चों को, तो ये हम कैसे सपोर्ट कर रहे हैं उनको। तो आंगनवाड़ी में उनके प्री स्कूल एजुकेशन की भी व्यवस्था है और उनको स्कूल आने के लिए उत्साहित करने के लिए, प्रेरित करने के लिए उनके लिए अलग से मील की ज़रूरत है, ये प्रावधान है जो कि आंगनवाड़ी केंद्र पे आकर के उनको मिलते हैं।
जी, जी।
तो ये तो हो गई पोषण संबंधी बातें।
जी।
इसके अलावा हम बताना चाहेंगे कि जैसे कि महिलाओं, ग्रामीण महिलाओं तक जो हमारे स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं उनकी पहुँच हम बढ़ा रहे हैं, पर फिर भी बहुत बार होता है कि आ, मतलब समाज में, परिवार में उनकी ऐसी स्थिति नहीं है कि उनको अलग से कोई विशेष भोजन या विशेष प्रोत्साहन उनको दिया जाए।
सुविधा या किसी तरह की कोई चीज़ दी जा सके।
हाँ, तो अगर अगर घर की स्थिति थोड़ी ख़राब है तो वो और नेगलेक्टेड हो जाती हैं।
जी। जी, जी।
तो वैसी स्थिति में भी कोई महिला आ, मतलब छूट ना जाए, इसके लिए आ, मतलब पिछले वर्षों में मतलब 2017-18 से ही ये योजना चलाई जा रही है कि अगर किसी महिला का पहला बच्चा हो रहा है, पहली डिलीवरी हो रही है उसको, तो उसको प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लिए एक राशि दी जाती है ताकि वो अपने खान पान का ख्याल रख सके, अपने बच्चे का ख्याल रख सके, अपने बच्चे का टीकाकरण करवा सके, उस इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी करवा सके, उसमें अगर हेल्प कर सके।
जी, जी। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
पैसे के कारण, कैश के कारण किसी का कुछ रुक ना जाए, कोई सुविधा मिलने से वो वंचित ना रह जाए, इसके लिए एक सरकार का प्रयास है मातृ वंदना योजना। ये एक बहुत ही अच्छी योजना है।
जी, जी। जी।
इसी तरह से राज्य सरकार के लिए अन्य भी कई योजनाएं हैं।
अन्य भी कई योजनाएँ हैं। जी, जी।
हाँ,
अच्छा, अगर हम इकोनॉमी की बात करें, अर्थव्यवस्था की, तो हमारे देश की अर्थव्यवस्था में ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं की कितनी भागीदारी होती है?
देखिए, अर्थव्यवस्था में महिलाओं की भागीदारी का जो ये विषय है ना, एक थोड़ा सा ट्रिकी विषय है कि हम किसको <laughs> भागीदारी समझते हैं।
जी। जी। जी।
क्या हम बाहर निकल करके पैसा कमा करके ला रहे हैं उसको ही हम अर्थव्यवस्था में भागीदारी समझेंगे, या कि जो उनका डेली हाउस होल्ड का वर्क है उसको हम कैलकुलेट करते हैं कि नहीं इन टर्म्स ऑफ कैश, उसको हम ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है।
जी। जी, जी।
तो अगर भागीदारी के लिए देखें कि अगर हम घर से बाहर निकलने के काम को ही अर्थव्यवस्था में भागीदारी समझेंगे तो निश्चित रूप से ग्रामीण महिलाओं की जो भागीदारी है वो कम दिखेगी, कमतर दिखेगी।
हम्म, हम्म।
फिर भी कृषि के क्षेत्र में उनकी भागीदारी है, खन खनन के क्षेत्र में उनकी भागीदारी है, या झारखंड के परिप्रेक्ष्य में देखें हम तो महिलाएं बहुत, ग्रामीण महिलाएं भी काम को निकलती हैं, कितना पाती हैं उसके बैक में, उसके एवज में रिटर्न, ये एक अलग विषय हो सकता है, लेकिन वो निकलती हैं।
जी। हम्म।
फिर भी अर्थव्यवस्था में योगदान को अगर हम देखें, जैसे उनका हाउस होल्ड वर्क है, जो उनका काम कहा जाता है कि अच्छा महिला है तो ये कोई काम नहीं करती है, घर में रहती है, तो घर में भी जो रहती है तो जैसे घर की साफ सफाई है, खाना बनाना है, बच्चों को संभालना है, तो इनका हम कैश कन्वर्जन नहीं करते हैं कि अगर ये सुविधाएं हम किसी और से बुला करके अपने घर में लेते हैं तो उसके लिए जो पैसा हम देते हैं, हैं वो अगर ये महिलाएं अपने घर में ही रह करके उस पैसे को बचा रही हैं तो इसको हम उनका इकोनॉमी में योगदान नहीं मानते हैं।
देते हैं, जी। नहीं मानते, जी।
तो ये एक वैश्विक स्तर पर ये बात है कि महिलाएं अगर घर में हैं तो वो उनका कहा जाता है कि वो कुछ नहीं करती हैं, हाउसवाइफ हैं। तो हाउसवाइफ के रूप में भी जो घर के जो काम करती हैं उनका इकोनॉमी में योगदान है कि नहीं, इस पर एक विचार इस पर होना चाहिए, इसको जोड़ने की आवश्यकता है कि हम इसको कैसे देखते हैं।
जी। अच्छा, ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं की चुनौतियां क्या-क्या हैं आज के संदर्भ में?
देखिए, का पहली सबसे बड़ी चुनौती है इन्फॉर्मेशन तक उनकी पहुंच नहीं होना, लिमिटेड पहुंच होना।
जी, जी।
अगर नहीं भी नहीं होना तो एक बड़ा ये हो जाएगा, लेकिन लिमिटेड सीमित पहुंच है उनकी, सूचनाएं नहीं हैं उनको बहुत सारी चीज़ों की।
लिमिटेड, सेम।
जैसे हम योजनाएं ही चलाते हैं, बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जो जिसके लिए कि वो एलिजिबल हैं, योग्य हैं, बट उन सूचनाओं की जानकारी नहीं रहने के कारण वो योजनाओं का लाभ नहीं ले पाती हैं। ठीक है, इसी तरह से जो एक और जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है वो महिलाओं के सेंस से अगर हम देखें तो वो एक उनका स्वास्थ्य और पोषण तो ऐसी चीज़ें हैं जो जनरल हैं ही, बट उनका पर्सनल हाइजीन
हम्म, हम्म, हम्म।
के संसाधनों तक उनकी पहुंच नहीं होना, उनकी समझ कम होना और कैसे हम इसको कैटर करें इन नीड्स को, वो एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है।
जी।
क्योंकि इन विषयों पर थोड़ी भी गंभीरता की कमी रहने पर उसका कॉन्सिक्वेंसेस फिर बहुत अलग हो जाता है और स्वास्थ्य के दृष्टि से देखें, जीवन की दृष्टि से देखें तो उनकी परेशानियां बहुत बढ़ जाती हैं। तो एक पर्सनल हाइजीन, मतलब टॉयलेट्स तो हमने बना दिए हैं बहुत सारे, बट फिर भी ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जैसे कि अगर आ, उनका जो मासिक धर्म की जो जानकारी है उस समय उनकी कैसी समस्याएं हैं, आना जाना उनका कैसे रिस्ट्रिक्टेड हो जाता है, या कि आ, आ, किस तरह की चीज़ों का वो इस्तेमाल करती हैं उस दौरान और उसका उसके उसका डिस्पोजल कैसे होता है, फिर उसका उनके स्वास्थ्य पर, शरीर पर क्या इफ़ेक्ट होता है, ये एक बहुत बड़ी चुनौती है उनके लिए कि इन तरह के संसाधनों का शहरी क्षेत्रों में हम लोगों ने बहुत हद तक ऐसे सूचनाएँ दे चुक दिए हैं।
हम्म, हम्म।
हमारा आर्थिक स्तर भी ऐसा है कि हम लोग उन चीज़ों तक पहुँच पाते हैं, पर ग्रामीण क्षेत्रों में ये अभी भी एक बहुत बड़ी चुनौती है जिस पर कि महिलाएँ चुप रह जाती हैं। तो एक सरकार ने इस चीज़ को भी नोटिस किया है और हमारी सरकार एक चुप्पी तोड़ो कार्यक्रम भी चला रही है कि इन बातों पर भी आप मुखर होएं, अपनी समस्याओं को रखें।
जी।
जैसे क्योंकि होता था क्या कि ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत बड़ी संख्या में बालिकाएं, लड़कियां जो हैं वो आ, मतलब जब एडोलसेंट स्टेज में आती हैं, जब उनके मासिक धर्म शुरू होते हैं, तो स्कूल्स में हमारी ऐसी सुविधाओं का अभाव है, ऐसे टबूज़ हैं सोशल कि हम उन दिनों में ऐसे बिहेव करें, ऐसे जाएं आएँ, तो इस कारण के उनका ड्रॉप आउट का संख्या बहुत बढ़ गया था।
अभाव है।
तो इन बातों पर हम लोगों ने जो प्रोग्राम चलाया है हमारे सरकार के द्वारा, तो उसमें क्या किया जाता है कि अपने स्कूल्स में हम लोगों ने आ, मतलब पैड्स वेंडिंग मशीन्स लगाए हैं, फिर उनके डिस्पोजल के लिए एक ये बहुत बड़ा कार्यक्रम है, पायलट बेसिस पे कुछ ज़िलों में चला है और ये सभी स्कूलों में इसको करने की योजना है, जो ये विभाग है स्वच्छता का वो वाला कर रहा है इसमें, तो ये एक बहुत बड़ी योजना है।
हम्म।
तो इन ये जो एक बेसिक जो उनके उनके उन, सिर्फ उनसे जुड़े हुए हैं कि ये एक बहुत बड़ी चुनौती है ग्रामीण क्षेत्रों में।
जी।
उसके बाद एक और बहुत ऐसी ही चीज़ है जो कि शिक्षा तक उनकी पहुंच नहीं है, क्योंकि शहर में तो स्कूल्स भी हैं, कॉलेजेस भी हैं, लेकिन जैसे जैसे हम दूर गांव की ओर बढ़ने जाते हैं ना, हाई स्कूल से दूरी, कॉलेजेस से दूरी बहुत ज़्यादा होती जाती है।
बहुत ज़्यादा, हाँ।
तो उन आ, महिलाओं का, उन घरों का ये स्तर नहीं होता है कि अपनी बेटी को फिर पढ़ने के लिए किसी शहर में भेज सकें या वहाँ पे रहने का फिर इंतज़ाम कर सकें। तो उस कारण भी उन उच्च शिक्षा तक उनकी पहुँच बहुत कम है। स्कूल्स तक तो हम लोगों ने
अगर अगर हम अंतर की बात करें, क्योंकि यहाँ पर शिक्षा की, रोजगार की बात हो रही है, तो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं कितनी जॉब ओरिएंटेड होती हैं? क्योंकि ज़्यादातर देखा गया है कि शहरी क्षेत्र की लड़कियां, महिलाएं या युवती किसी को भी कहा जाए तो एक शिक्षा के बाद वो बचपन से ही उनके दिमाग में रहता है कि हाँ, मुझे अपने करियर पर फोकस करना है। ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं के साथ ऐसा नहीं देखा गया है।
देखिए, शिक्षा और रोज़गार का एक अन्योन्याश्रय संबंध है ना।
हम्म।
जैसे शिक्षा का स्तर बढ़ेगा वैसे भी करियर के प्रति उसका ओरिएंटेशन बढ़ेगा, फोकस बढ़ेगा। जैसे हमने कहा कि शिक्षा तक उसकी पहुंच ही हमने सीमित कर दी है, तो करियर पर फोकस उनका निश्चित रूप से कॉम्प्रोमाइज्ड होता है, है ना, कि वो एक आ, मतलब चूँकि पढ़ाई ही नहीं हुई है तो फिर करियर पर कैसे वो फोकस कर पाएंगे।
जी।
तो ये बात तो ज़रूर है कि उनका जॉब ओरिएंटेशन वैसा नहीं होता है, प्लस उनको उस तरह का जिसको हम आजकल समाज में रिस्पेक्टेबल जॉब्स कहते हैं, उन तक उनकी पहुंच भी नहीं होती है, चूँकि शिक्षा नहीं होती है तो।
जी, जी।
तो अगर वो बाहर निकलती भी हैं तो किस तरह के कामों के लिए निकलती हैं, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के लिए, है ना, किसी के घर में काम करना है उसके लिए, या किसी संस्था में, होटल में, हॉस्पिटल्स में अगर काम करना है, तो अगर चूँकि उनकी पढ़ाई वैसी नहीं हुई तो उस तरह के काम भी उनको मिलेंगे, स्किल भी उनका वैसे ही है।
हम्म, हम्म। वैसे ही रहेगा।
हाँ, तो इस तरह से उनको रोज़गार के अवसर मिलते हैं जो बहुत सम्मानित नहीं समझे जाते हैं, तो इस तरह से प्रॉब्लम तो ज़रूर है। लेकिन इस पर भी हम ये बताना चाहेंगे, चूँकि सर, सरकार तो एक पूरे वर्ग को आगे लेकर चलने का प्रयास करती है, तो अभी भी स्किल डेवलपमेंट का जो रोज़गार सृजन और कौशल विकास का जो हमारा कार्यक्रम है, वो महिलाओं को भी फोकस कर रहा है कि महिलाएं कैसे न बहुत ज़रूरी नहीं है कि वो बाहर निकल के ही काम करें, अपना स्किल डेवलपमेंट करके भी वो अपने घर में रहते हुए छोटे-छोटे समूह बना करके भी या न, आ, मतलब कम स्तर पर भी, कम स्केल पर भी वो कुछ काम ऐसे कर सकती हैं जिससे उनका रोज़गार सृजन हो, उनको पैसे की आमदनी हो, ताकि उनका आने वाला जो फ्यूचर है, उनके परिवार का जो फ्यूचर है, वो विकसित हो सके।
जी। हो सके। अच्छा, ज़्यादातर ऐसा देखा गया है कि लघु एवं कुटीर उद्योग जो होते हैं उसमें शहरी क्षेत्र से ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं की ही भागीदारी होती है।
हम्म हम्म। एग्जैक्टली, क्योंकि एक तरह से कहिए कि ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं के पास आ, मतलब उनको समझाना थोड़ा सा आ, मतलब उनको संगठित करना एक तरह से आसान है, क्योंकि वो आ, उसी आ, मतलब कुछ ना कुछ सब कोई जानती ही हैं, कुछ ना कुछ कौशल सबके पास है, तो उसका विकास कर पाना ज़्यादा आसान है। प्लस उन तक अगर पहुंच पाए हम तो उनके पास समय भी थोड़ा शहरी क्षेत्र की महिलाओं से ज़्यादा है। परिवार अभी भी वहाँ पे ऐसा नहीं है कि एकदम एकल परिवार हो गए हैं, संयुक्त परिवार हैं, तो उनकी जिम्मेदारियाँ पारिवारिक जिम्मेदारियों से भी अगर वो कुछ समय निकालना चाहें तो वो निकाल पाती हैं।
निकाल पाते हैं।
शहरी क्षेत्र की महिलाओं के पास ये सुविधा नहीं रह रही है आज तक, क्योंकि ज़्यादातर एकल परिवार अकेले रहती हैं, तो उनको घर भी देखना है, बच्चे भी देखना है, तो उसके बाद वो कुछ अपने लिए समय निकाल के कुछ रोजगार सृजन के रूप में कुछ कर सकें तो उसकी संभावना थोड़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। पर ग्रामीण क्षेत्रों में चूँकि परिवार अभी भी एक संस्था के रूप में काम कर रहा है तो वहाँ पे वो अपना समय निकाल पाती हैं। तो इसलिए वो जो आप फ्रंट कह रहे हैं ना कि ग्रामीण और लघु उद्योग में महिलाओं की भागीदारी तो निश्चित रूप से है।
शहरी क्षेत्र की महिलाएं अपने अधिकार को लेकर भी ज़्यादा जागरूक होती हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं आज भी अपने अधिकार तक नहीं जान रही हैं। ऐसे में उनके अधिकारों को बताना सबसे पहले ज़रूरी है।
इसके पीछे हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। जैसे मैंने बताया कि सूचनाओं तक उनकी पहुंच बहुत लिमिटेड है ना, तो वो जानेंगे ही नहीं कि क्या सूचनाएं, क्या नई-नई चीज़ें हो रही हैं।
जी। तो क्या सरकार कैंपेनिंग चला रही है? क्योंकि उन्हें जागरूक होना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम समानता के अधिकार की बात करते हैं और हम अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मना रहे हैं शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के लिए, लेकिन हम 15 अक्टूबर को सिर्फ ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मना रहे हैं, तो उन्हें जागरूक करना सबसे ज़रूरी है।
हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये बहुत ज़रूरी है ये इस बात पर, जैसे कि हम लोग तो विभिन्न जागरूकता कार्यक्रम सरकार की तरफ से करते रहते हैं, विभिन्न विभाग, जैसे अभी ही एक प्रोग्राम चल रहा है आपकी सरकार आपके द्वार, तो जिसमें कि हर दूरस्थ क्षेत्रों में जाकर के सरकार के सभी अधिकारी जा कर के अपनी योजनाओं का प्रचार प्रसार करते हैं और ऑन द स्पॉट उन योजनाओं का लाभ उनको मिल सके, ऐसी कोशिश करते हैं।
जी। जी, जी।
तो ये एक लंबा कार्यक्रम अभी एक महीने तक लगभग चलने वाला है।
जी।
तो लेकिन इन क्षेत्रों में भी हम लोग महिलाओं को फोकस करके जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं उनका हम लोग विशेष रूप से जानकारी दें, ऐसी भी कोशिश की जा रही है। तो निश्चित रूप से जो अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस का जो कॉन्सेप्ट है इसको और अवेयर करने की ज़रूरत है। और अवेयर सिर्फ दिवस मनाने से भी बहुत कुछ नहीं है, जब तक हम उसको डे टू डे बेसिस पर उनको लगातार आ, उसका स्किल डेवलपमेंट, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग ना करते रहें कि आपके ये अधिकार हैं। जैसे मान लीजिए कि आ, कोई जाने ही ना कि हमको डोमेस्टिक वायलेंस से रक्षा के लिए हमको अधिकार मिला हुआ है और उसको हम कैसे अवेल कर सकते हैं, कहाँ जाने से हमें सुविधा मिल सकती है, हमारी समस्याओं का समाधान हो सकता है।
क्या करना है? हम्म, हम्म।
अगर हम ये ना जानें तो हम अपने घर में वायलेंस सहते रहेंगे, हम उसको नहीं कर पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में मतलब जो भी योजनाएं, जो भी सुविधाएं, जो भी नियम कानून महिलाओं के लिए बनाए गए हैं वो पूरी तरह से प्रचारित हो, प्रचारित हो, उनको जाने सबको, ये बहुत ज़रूरी है। तो सरकार इसके लिए निश्चित तौर पर प्रयासरत है।
जी।
पंचायती राज व्यवस्था में हम लोगों ने महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने का अभी ये किया है कि महिलाएं आएँ आगे, और जब किसी भी व्यवस्था में ज़्यादा महिलाएं आएंगी तो अपनी तरफ से अपनी समस्याएं रखेंगी।
ये ये बिल्कुल आपने पंचायती राज की बात की, तो मेरा भी अब अगला सवाल यही है कि जब हम सामाजिक क्षेत्र की यहाँ पर बात कर रहे हैं, आर्थिक क्षेत्र की बात कर रहे हैं, तो राजनीतिक परिवेश और उस क्षेत्र की भी बात करना यहाँ पर आवश्यक हो जाता है कि राजनीति को लेकर ग्रामीण महिलाएं कितनी परिपक्व हैं और कितनी समझदार हैं।
हाँ जी जी जी।
क्योंकि पहले मुखिया बनते थे, बाद में जब महिलाओं को रिजर्वेशन दिया गया और कहा गया कि नहीं अब वहाँ की महिलाएं जो हैं वो मुखिया पद के लिए अपना आवेदन दे सकती हैं, तो बाद में मुखिया पति होने लगे। <laughs> लेकिन मुखिया पति ही मुखिया को पीछे से उनके कार्यभार को संभालते थे। लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि नहीं, महिलाएं खुद सशक्त हैं अपने उस पद को संभालने के लिए।
देखिए, जब पहली बार हम लोग कोई भी चीज़ नहीं लाते हैं तो निश्चित तौर पर से समस्याएं आती हैं, कुछ स्थितियां भी ऐसी आती हैं जिन पर जोक्स बन जाते हैं, जैसे अपने मुखिया पति की बात की।
जी।
पर मेरा मानना है कि क्यों हम पति और पत्नी को अलग-अलग देखें, <laughs> अगर उसका पति उसको सहयोग कर रहा है तो क्या ही गलत है इसमें।
जी।
अगर मुखिया अगर वो बनी, वो घर से बाहर निकली तो उसको सपोर्ट की सही में ज़रूरत है। आज तक वो घर के अंदर थी, सरकार ने एक ऐसी व्यवस्था लाई जिसमें कि उसको बाहर निकलने का, अपनी भागीदारी करने का अवसर मिला, तो क्या उसको उसके पति से सपोर्ट नहीं मिलना चाहिए? मिलना ही चाहिए, ठीक है। अगर जिसमें वो मतलब इसको ये ना समझा जाए कि उसका पति ही सब काम करे, हाँ, लेकिन पहले एक दो टर्म में हो सकता है ऐसा हो भी, लेकिन निश्चित रूप से जब वो आगे बढ़ेगी, जब उसका स्किल बढ़ेगा, जब उसका अनुभव बढ़ेगा, तो निश्चित रूप से वो अपने डिसीजन खुद लेने में सक्षम होगी।
काम कर रहे हैं, हाँ।
तो अगर एक टर्म तक उसका पति उसकी मदद कर भी देता है तो इसमें बहुत कुछ हर्ज की बात मुझे तो नहीं लगती है।
अच्छा, ग्रामीण क्षेत्र की जो छोटी-छोटी बच्चियाँ होती हैं, वो शुरू से ही उनके दिमाग में शहरी परिवेश ज़्यादा घूमता है। तो गाँव को ही और ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को ही इतना सुदृढ़ क्यों ना बनाया जाए कि गाँव ही शहर बन जाए?
हाँ, ये बात एक ऐसी है कि जैसे आजकल तो मोबाइल्स और ये सब के माध्यम से भी शहर और गाँव का अंतर बहुत तरह से कम हो गया है। आप गाँव में भी देखें तो वो पहले वाली बात तो बिल्कुल नहीं रह गई है।
जी।
सूचना की क्रांति के रूप में एक मोबाइल हमारे हाथ में एक ऐसा अवसर आ गया है। तो निश्चित रूप से जो वो एज होता है बच्चों का, वो इस तरह का होता ही है कि हम यहाँ जाएँ, यहाँ घूमें।
जी।
शहर में थोड़े इंटरटेनमेंट के संसाधन ज़्यादा हैं, मतलब अगर अवसर तो निश्चित तौर पे शहर में हैं, गाँव से ज़्यादा अवसर हैं, चाहे जिन स्तरों पर लेना चाहें, अगर पढ़ाई के लिए लेना चाहें, अगर स्वास्थ्य सुविधाओं का लेना चाहें, अगर मनोरंजन का लेना चाहें, तो शहर में निश्चित तौर से ज़्यादा अवसर हैं।
जी, जी, जी। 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 अवसर है।
तो गाँव को शहर बना दिया जा सके ये बहुत दूर की बात है अभी, लेकिन फिर भी हम लोग उनको एट पार करने के लिए कोशिश तो कर ही सकते हैं।
दूर की बात है। जी। जी।
बल्कि गांव को ज़्यादा गांव के रूप में ही विकसित अगर करके शहरों को लाएं गांव में, जैसा हम लोग रिसोर्ट और वगैरह का।
विकसित करने की ज़रूरत है। मैं मैं बिल्कुल, चूँकि समय कम है तो मैं समय कम है तो मैं बिल्कुल चाहूँगी कि आप एक लाइन में जो हमारी ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं उनके लिए एक संदेश जो है वो इस मंच से ज़रूर दे दें।
एक थोड़ा सा एक एक हमको एक सेकंड का समय दीजिए, एक मिनट का, कि हम ये बताना चाहेंगे कि आजकल जो हमारी बच्चियां हैं उनके लिए एक नई योजना सरकार ने लाई है, सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, जिसमें कि उनको आ, मतलब विभिन्न स्तरों पर कक्षा आठवीं के बाद से और बीस साल पूरा होने तक विभिन्न फेजेज में उनको चालीस हज़ार रुपये मिलते हैं।
जी। जी, जी। जी, जी।
तो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएँ अपनी शिक्षा जारी रख के लड़कियाँ इसको अवेल कर सकती हैं और अपनी शिक्षा में उपयोग कर सकती हैं।
जी।
तो इस पर वो विशेष ध्यान दें, इस योजना का लाभ उठाएं और जो भी सरकार की योजनाएं हैं उन तक अपनी पहुंच बढ़ाएं, अपनी मांग उठाएं, डिमांड रखें, ताकि सभी लाभ उनको मिल सके।
जी। तो कंचन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ आने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें देने के लिए।
बहुत धन्यवाद।
तो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं सशक्त बने, यही हमारी सरकार भी चाहती है और यही हमारा समाज भी चाहता है। तो आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।